तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे कहानी the lady और the tiger. तो कहानी को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस कहानी को जैसे ही मैं कंप्लीट कर दूंगा तो उसके बाद आप ज़रूर अपने बुक को एक बार रिवीजन करिएगा, क्योंकि दोस्तों मैं इस कहानी को बहुत ही शॉर्ट कर कर बता रहा हूं। तो चलिए अब कहानी को शुरू करते हैं। और हाँ, एक और बात, मैंने आपके राजस्थान बोर्ड के इंग्लिश लिटरेचर सिलेबस को पूरा कंप्लीट कर लिया है क्लास टेन का। अगर आपको देखना है तो सिंपली ऊपर आई बटन पर क्लिक करें, वरना हमारे चैनल में जाए और प्लेलिस्ट चेक करें। तो इस कहानी में एक राजा रहता है और उसकी बेटी। और मैं आपको बताता चलूँ, ये जो राजा है ये थोड़ा सनकी टाइप का है, आप ऐसा कह सकते हैं। और दोस्तों इसे ट्रबल यानी कि इसे परेशानी बहुत ही पसंद है। तो अब इसने अपने गांव में एक प्लान बनाया। वो प्लान क्या था? अब वो प्लान क्या था दोस्तों? प्लान ये था कि जब भी इसके गांव में कोई भी अक्यूज्ड पर्सन होगा, अक्यूज्ड मतलब दोस्तों जब कोई गलत करता है, मतलब कि अगर कोई किसी जुल्म को करता है तब ये किंग उसे सज़ा देगा। और दोस्तों ये जो सज़ा है ये बहुत ही अजीब टाइप का है। अजीब मैं क्यों बोल रहा हूँ सुनिए आप। तो जो भी अक्यूज्ड पर्सन होगा किंग उसे क्या करेगा, वो उसे एक जगह पर रखेगा और उसके अपोजिट साइड यानी कि वहाँ उस मैदान के अपोजिट साइड में दो गेट होगा। उसमें से एक गेट में एक लड़की रहेगी जो कि बहुत खूबसूरत होगी और दूसरे गेट में एक टाइगर होगा। तो अब ये जो अक्यूज्ड पर्सन है इसे गेट को चूज़ करना है। तो अगर ये टाइगर वाले गेट को चूज़ करेगा तब इसका मुकाबला होगा टाइगर से, यानी कि टाइगर सिंपली इसे मार देगा। और अगर ये दूसरे गेट को चूज़ करेगा तब इसका शादी हो जाएगा उस खूबसूरत लड़की से। तो दोस्तों अब यहाँ पर ट्विस्ट क्या है, एक दिन क्या होता है, ये जो राजा की बेटी है ये एक बंदे से प्यार करने लगती है। तो अब ये जो बंदा है दोस्तों ये बहुत ही गरीब है, गरीब मतलब नॉर्मल टाइप का है। तो राजा की बेटी का अगर शादी होगा तो किसी अमीर से होगा, एक नॉर्मल इंसान से नहीं हो सकता। तो ये बात अब राजा को पता चलता है। तो अब इस राजा ने इस बंदे को सज़ा देने का सोचा और ये जो सज़ा देगा उसी के अकॉर्डिंग देगा, यानी कि अपने प्लान के अकॉर्डिंग देगा। तो अब राजा उस बंदे को कॉल करता है और दोस्तों अब टाइम आता है सज़ा देने का। तो अब राजा उसे सज़ा देगा अपने प्लान के अकॉर्डिंग, मतलब कि एक साइड ये अक्यूज्ड पर्सन यानी कि ये बंदा खड़ा होगा और उसके दूसरे साइड दो गेट होंगे। तो अब ये बंदा, अब इसकी बारी है चॉइस करने की, यानी कि ये कौन सा गेट चॉइस करेगा। लेकिन यहाँ पर दोस्तों एक प्रॉब्लम है। अब प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ पर जो लॉस है वो इस लड़की और इस लड़के का है, यानी ये दोनों प्रेमी और प्रेमिका का प्रॉब्लम है। इस राजा को तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा क्योंकि दोनों हालत में इस राजा की जीत होगी। तो अब अगर ये शेर वाले दरवाजे को चॉइस करता है, मतलब कि अगर ये उस डोर को चॉइस करेगा जिसके पीछे शेर होगा, तब तो ये मर जाएगा, यानी कि शेर इसे खा लेगा। लेकिन अगर ये दूसरे दरवाजे को चॉइस करता है तब इसकी उस खूबसूरत लड़की से शादी हो जाएगी। तो दोस्तों अब यहाँ पर जो प्रिंसेस है यानी कि राजा की जो बेटी है वो इस बंदे को इशारे से कहती है कि तुम राइट वाले दरवाजे को चॉइस करो, यानी कि वहाँ दो दरवाज़ा था, एक राइट में था और एक लेफ्ट में था। सो अब ये बंदा क्या करता है, इसने अपने प्रेमिका के कहने पर राइट वाले दरवाजे को चॉइस कर लिया। और दोस्तों बात यहाँ पर यह है कि ये कहानी ख़त्म। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, यहाँ पर ये कहानी सस्पेंस के साथ ख़त्म होता है। और दोस्तों कहानी के एंड में आपको कहा जाता है कि यहाँ पर आपको चॉइस करना है कि उस गेट में क्या होना चाहिए, यानी कि या तो उस गेट में टाइगर होना चाहिए या खूबसूरत लड़की। ये दोस्तों आपको चॉइस करना है, मतलब कि आपको यहाँ पर अपना पॉइंट रख कर बताना है। तो दोस्तों यहीं पर ये कहानी एंड होती है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये कहानी पूरा समझ में आ गया होगा। और हाँ दोस्तों, मेरे एक और चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप जाए उस चैनल पर और Subscribe करें।